हेलो दोस्तों, आज एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel online tech study पर। तो गाइस, अगर आपको भी पसंद है Photoshop में फ़ोटोज़ एडिट करना, तो वहाँ पर एक सबसे कॉमन प्रॉब्लम होती है, उसे आज हम फिक्स करना आपको सिखाएंगे। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि उस प्रॉब्लम का क्या नाम है। जब भी आप कोई फ़ोटो ओपन करते हैं, मोस्टली ये बहुत कम होता है, लेकिन अगर आप ऑनलाइन सोर्स से फ़ोटो लेते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। जब देखिए आप यहाँ पर फ़ोटो को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Unknown और invalid JPG marker type is found. ये फ़ोटो आप एडिट नहीं कर सकते जब तक आप इसे फिक्स नहीं करेंगे, और इसको फिक्स करने का काफ़ी लंबा चौड़ा तरीका है, लेकिन मैं आपको जुगाड़ मेथड बताऊंगा ताकि आपका काफ़ी सारा समय बच सके और आप दुनिया भर की टेंशन ना लें। तो यहाँ पर देखिए, आपको फ़ोटो पर सिंपल राइट क्लिक करके ओपन विथ में जाना है और पेंट में चले जाना है। पेंट में जाने के बाद यहाँ पर आपको कुछ भी एडिट नहीं करना है, कोई भी हेर फेर नहीं करना है। आप सिंपल इसके, अ, फाइल सेक्शन में जा कर के इसे सेव एज कर दीजिए। सेव एज में जा कर के यहाँ पर आप अपना फॉर्मेट देख लीजिए। पीएनजी फ़ोटो है तो पीएनजी में जाइए, अदरवाइज जेपीजी में जाइए। तो यहाँ पर मेरी फ़ोटो जेपीजी है तो मैं यहाँ पर जेपीईजी पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद में आप अपनी लोकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं इसे अपने डाउनलोड्स में ही रहने देता हूँ। इसके बाद मैं अपनी फ़ाइल को पहचान सकूँ कि ये एडिटेड फ़ोटो है तो इसको मैं रीनेम भी कर दूँगा। यहाँ पर मैं इसे न्यू फाइल के नाम से रीनेम कर देता हूँ। इसके बाद आप अपना फॉर्मेट सेलेक्ट कर लीजिए जो कि जेपीजी रहने वाला है। इसके बाद सेव कर दीजिए। अगर आपका पीएनजी फॉर्मेट नहीं है तो आप इसे ओके कर दीजिए। गाइज, इसमें आप अगर इसका क्रेडेंशियल डिलीट करेंगे, आप इसे किसी और भी मेथड से डिलीट करेंगे तो हो सकता है ये सही ना हो, तो इसलिए आप इस मेथड को यूज कीजिए। यहाँ पर देखिए, मैं अपनी फाइल को ओपन करता हूँ जो कि मैंने नई फाइल बनाई थी और ये सक्सेसफुली ओपन हो चुकी है। यानी कि अब हमारी ये प्रॉब्लम जो कि है invalid JPG marker type found, ये कम्प्लीटली फिक्स हो चुकी है। 100% वर्किंग मेथड है ये। तो गाइस, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये अगर वीडियो आपको पसंद आया है, आपके काम की वीडियो है, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। एंड अभी भी अगर आपको कुछ पूछना है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। मुझे आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स देखकर बहुत खुशी होती है। दोस्तों, आप अपने इस online tech study YouTube channel को भी सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर डेली लाइफ में यूज होने वाले गैजेट्स, अप्लायंस पर बेस्ड वीडियो डालता हूं जो कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आते हैं। तो मिलेंगे अगले एक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।